अगर जिस समय हम कैबिनेट मंत्री थे, अगर सरकार नहीं गिरती तो उसी हम तीन प्रखंड बनाए थे, पाँच महीना छः महीना के अंदर हम हुसैनाबाद को जिला बना देते।
ये सरकार से जब भी हम लोग मिलते हैं बहुत अच्छी बातचीत करती है, लेकिन रिजल्ट नहीं देती है। बातचीत में तो झारखंड सरकार अभी इंडिया में नंबर वन है, लेकिन रिजल्ट में नहीं।
एक ऐसा विधायक जो कि बगैर शर्त का, बिना शर्त का समर्थन आपने दे दिया, तो क्या वजह है कि वो आपके जायज़ मांगों पे भी अमल नहीं कर रहे हैं, गौर नहीं कर रहे हैं? क्या उनको लगता है कि भाई हमको कोई ज़रूरत नहीं है आंकड़ा के हिसाब?
आप आप कह रहे हैं कि हम विकास की ओर जा रहे हैं, कैसे विकास कीजिएगा जब गांव में विकास नहीं होगा, जब गरीबों का घर नहीं बनेगा, जब चलने के लिए सड़क नहीं बनेगा तो विकास कैसे होगा?
एनसीपी में एक टूट हो गई है, भले ही उसका कोई अभी समाधान नहीं निकला है, लेकिन उस टूट के बाद आप लोग अजीत पवार गुट में चले गए, तो ऐसे में एक मजबूरी भी है कि आप यूपीए से बाहर जाएंगे, तो क्या उस मजबूरी के पीछे आप आधार बनाना चाहते हैं, इसलिए इन दो मुद्दों का जिक्र कर रहे हैं, बालू और हुसैनाबाद को जिला बनाने को लेकर के?
तो 31 अक्टूबर को हम लोग अपना ऑफिशियली विड्रॉ करेंगे, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि ये समर्थन समर्थन के मुद्दे में जनता पिस जाए।
महज दो महीने के बाद झारखंड चुनावों में चला जाएगा। कहने का मतलब यह है कि 2024 में लोकसभा का भी चुनाव होगा और विधानसभा का भी चुनाव होना है, लेकिन अभी से ही जो है झारखंड की राजनीतिक तस्वीर बदलती हुई दिखाई दे रही है। इस वक्त मेरे साथ आप देख रहे होंगे कि एनसीपी के लीडर्स हैं, हुसैनाबाद से विधायक पूर्व मंत्री कमलेश सिंह जी हैं, suryasingh जी हैं और जो तमाम एनसीपी के जो लीडर हैं वो इस वक्त हैं। थोड़ी देर पहले एनसीपी के तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हेमंत सोरेन सरकार के ऊपर जो है कई सारे आरोप लगाए गए। दरअसल ये खबर इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि हेमंत सोरेन की जो सरकार है उसको एनसीपी का समर्थन प्राप्त है, यानी कि हुसैनाबाद से जो विधायक हैं कमलेश सिंह जी, इन्होंने बिना शर्त जो है समर्थन दिया था। एक साल का समय बचा है, अब जाकर के आप लोग आरोप लगा रहे हैं। हालांकि सदन से लेकर सड़क तक पहले भी बालू का मसला हो या फिर हुसैनाबाद को जिला बनाने का बात हो, आप लोग सवाल उठाए हैं, लेकिन क्या वजह है कि सरकार सुन नहीं रही है? क्या हेमंत सोरेन से डायरेक्ट कोई बातचीत नहीं हो पा रही है?
देखिए, हम विधानसभा में कम से कम सात बार हम ये मैटर उठाए हैं और यह बालू का मैटर बहुत गंभीर समस्या है गरीबों को लेकर। आप एक तरफ प्रधानमंत्री सड़क योजना का पैसा आ रहा है और दूसरे तरफ बालू आप बंद है और इसके अलावा जो बालू लाने जा रहा है उस पर प्रशासन पकड़ कर केस कर दे रही है। आज कम से कम दो हज़ार से ऊपर ऐसे गरीब व्यक्तियों को केस का सामना करना पड़ रहा है। तो दुखद बात है, ये केवल हमारा हुसैनाबाद का ही नहीं, ये पूरे जो है झारखंड के हर ज़िला में है। तो जब इतना बार हम मांग किए हैं, इतना बार विधानसभा से बड़ा तो कहीं नहीं होता है, और बराबर आश्वासन दिए कि बहुत जल्द इस पर प्रक्रिया को हम शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन इस पर कुछ बात नहीं हुई और ना आज तक कभी इस पर कार्रवाई किए हैं। आप कह रहे हैं कि हम विकास की ओर जा रहे हैं, कैसे विकास कीजिएगा जब गांव में विकास नहीं होगा, जब गरीबों का घर नहीं बनेगा, जब चलने के लिए सड़क नहीं बनेगा तो विकास कैसे होगा?
लेकिन सर, आप जो एक आरोप लगा रहे हैं कि कालाबाजारी हो रही है बालू की, जब सदन में आप सवाल उठाते हैं, सड़क पे अगर सवाल पूछते हैं तो बोल दिया जाता है कि एनजीटी का रोक है। तो क्या ये कोई, ये आपको लग रहा है कि पूरे राज्य भर में इस रोक के नाम पर नीचे से अवैध कमाई किया जा रहा है?
देखिए, जहाँ भी हो, जिस जिला का हो, केवल हम पलामू का बात नहीं कर रहे हैं, हर जगह बालू को एक योजना अंतर्गत ट्रैक्टर पकड़ते हैं, पैसा लेते हैं दस हज़ार बीस हज़ार, और उसके बाद गरीब जिसका घर नहीं है, प्लास्टिक छाया है, वो बीस हज़ार कहाँ से देगा? अगर नहीं मिला तो उस पर केस करके अंदर कर दो। तो ये तो हर जगह हो रहा है, तो इसमें किसका सेठ हम कहें? प्रशासन गलत कर रही है, ऐसा नहीं होनी चाहिए।
तो इसको लेकर के कोई बातचीत ठोस नहीं हो पा रही है। अब
नहीं, इसके लिए तो हम लोग आवेदन भी दिए थे, विधानसभा में भी उठाए। उसके लिए अप्रैल में बहुत बड़ा ट्रैक्टर रैली हुआ था, 400-500 किसान लोग ट्रैक्टर लेके आवाज़ उठाए थे, पूरे लोग आक्रोश में था। और यही स्थिति और जगह भी है, लेकिन अब पता नहीं क्यों इस मुद्दे को, इतना गंभीर मुद्दा है, इससे बालू से ही सारे विकास की रास्ते जुड़े रहते हैं।
लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि चूंकि एनसीपी में एक टूट हो गई है, भले ही उसका कोई अभी समाधान नहीं निकला है, लेकिन उस टूट के बाद आप लोग अजीत पवार गुट में चले गए, तो ऐसे में एक मजबूरी भी है कि आप यूपीए से बाहर जाएंगे, तो क्या उस मजबूरी के पीछे आप आधार बनाना चाहते हैं, इसलिए इन दो मुद्दों का जिक्र कर रहे हैं, बालू और हुसैनाबाद को जिला बनाने को लेकर के?
जी। जी।
जिनके मन में ये सवाल है उनको क्या जवाब?
ऐसा ऐसा है, ये आज का मैटर है जो टूट की बात आप कर रहे हैं।
जी।
हमारा मांग तो 22 से ही चला रहा है, पहले से भी था। और माननीय शरद पवार जी ने हरमू मैदान में 7 मार्च 21 को स्पष्ट बोले थे कि हम हुसैनाबाद जो मांगा गया था कि हम हुसैनाबाद को जिला बना देंगे।
जी।
क्या है कि 9 प्रखंड 2 अनुमंडल लेकर हम मांग किए थे। अगर जिस समय हम कैबिनेट मंत्री थे, अगर सरकार नहीं गिरती तो उसी हम 3 प्रखंड बनाए थे, 5 महीना 6 महीना के अंदर हम हुसैनाबाद को जिला बना देते। क्या है कि इसे ये आज की बात नहीं है, हम लोग का मांग बहुत पहले से है, 3 साल से।
तो सर क्या क्या लगता हम्म।
ये मैटर तो जो आप बोल रहे हैं टूट का, ये आज आया है, तो इसका तो रिजल्ट जो आएगा उस पर हम लोग डिसीजन लेंगे।
जी जी।
लेकिन एक बात आपको हम बता देना चाहते हैं कि इसको साफ कर देना उचित समझते हैं कि हम लोग माननीय अजीत पवार जी के साथ हैं, माननीय प्रफुल्ल पटेल जी के साथ हैं और रहेंगे उन्हीं के साथ।
जी। जी। अच्छा सर, एक सवाल ये है कि हेमंत सोरेन को, चूँकि लोकतंत्र में संख्या से ही सारा कुछ होना है, एक ऐसा विधायक जो कि बगैर शर्त का, बिना शर्त का समर्थन आपने दे दिया, तो क्या वजह है कि वो आपके जायज़ मांगों पे भी अमल नहीं कर रहे हैं, गौर नहीं कर रहे हैं?
हम्म, हम्म, हम्म।
क्या उनको लगता है कि भाई हमको कोई ज़रूरत नहीं है?
अब अब यह सोच तो उनकी है।
आंकड़ा के हिसाब से।
हमको माननीय शरद पवार जी उस समय बोले थे बीच में कि हम लोग को सपोर्ट करना है तो हम अपना जब माननीय अध्यक्ष जी का बात आई तो हम लिख कर दे दिए थे।
हम्म।
लेकिन उसी समय हम बोले थे कि हमारा पलामू में हुसैनाबाद को जिला बनाना पड़ेगा, हमारा यह डिमांड प्रमुख रूप से है। और उन्होंने हमें आश्वासन दिया था कि निश्चिंत रहिए, हुसैनाबाद बहुत जल्द जिला बन जाएगा।
मुख्यमंत्री ने बोला था।
नहीं नहीं, शरद पवार जी को हम बोले थे। शरद पवार जी माननीय मुख्यमंत्री जी को बोले होंगे, तीन चार बार चिट्ठी भी दिए हैं, लेकिन सारी प्रक्रिया माने कंप्लीट होने के बावजूद हमारे मुख्यमंत्री जी क्यों नहीं बनाए, अभी तो वो बतला सकते हैं।
जी। जी। सूर्या जी भी हैं हमारे साथ। सूर्या जी, एक जो अल्टीमेटम आपने दिया है अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, इकतीस अक्टूबर तक का समय है कि आप या तो बालू वाले जो मसले पे जो समस्या है उसका समाधान कर दीजिए, दूसरा हुसैनाबाद जिला बनाने को लेकर के। आपको लगता है कि ये जो 20 दिन का समय बचा हुआ है ये संभव है क्या, या फिर एक जो डेट तय कर दिया है उसका आप लिहाज रख रहे हैं?
नहीं, डेट तो हमने पहले ही तय कर दिया है, क्योंकि संभव तो मुझे सरकार के द्वारा कुछ नहीं दिख रहा है, चाहे वो जिला हो, चाहे वो बालू हो, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट हो। तो ये बहुत अनफॉर्चुनेट है और तीन चार साल बहुत बड़ा वक्त होता है। पहला एक दो साल सब लोग कोविड का बोला, समझ समझ आया, लेकिन उसके दो साल के बाद भी अगर डेवलपमेंट नहीं दिख रहा है उस टाइप का तो अनफॉर्चुनेट है। तो इकतीस अक्टूबर को हम लोग अपना ऑफिशियली विड्रॉ करेंगे, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि ये समर्थन समर्थन के मुद्दे में जनता पिस जाए। तो इसीलिए हम सो, हमने सोचा कि हेमंत सोरेन सरकार को हमने आज भी और बहुत पहले भी कितनी बार सपोर्ट किया है, तो उसका कम से कम रिगार्ड करके उन्होंने जनता से रिलेटेड हमारी जो मांग थी वो जिला का तो करेंगे, लेकिन मुझे अभी बहुत ही अनलाइकली लग रहा है।
कई दफ़ा पहले भी आपने इस सवाल को उठाया, तो क्या कोई कोशिश हुई है सरकार की तरफ से कि कम से कम बातचीत हो? अगर कोई व्यवधान है जिला बनाने में, तुरंत नहीं बनाया जा सकता है, तो कोई बातचीत करने की भी कोशिश हुई या नहीं हुई?
नहीं नहीं, बिल्कुल, ये सरकार का मैं आपको एक बहुत अच्छा पॉइंट बताता हूँ। ये सरकार बातचीत करने में बहुत अच्छी है। शायद ही झारखंड में ऐसा कोई सरकार आया होगा जितनी अच्छी बातचीत करती है। ये सरकार से जब भी हम लोग मिलते हैं बहुत अच्छी बातचीत करती है, लेकिन रिजल्ट नहीं देती है। बातचीत में तो झारखंड सरकार अभी इंडिया में नंबर वन है, लेकिन रिजल्ट में नहीं।
मतलब बोलने वाली सरकार,
बोलने बोलने में और आपको बहुत सब चीज़ मिलेगा, लेकिन काम नहीं मिलेगा। और आज क्या दुनिया ऐसा हो गया है कि जनता और जो युवा खासकर हैं, अब वो काम चाहते हैं नेता से। बात तो हर नेता बहुत अच्छे से करता था, नेताओं की तो कला ही होती है बात करने की, लेकिन अब जनता को रिजल्ट चाहिए, चाहे हम हो या कोई और। अगर आप काम नहीं करिएगा आपको उखाड़ के फेंक दिया जाएगा। और यही झारखंड मैं चाहता हूँ, और तभी झारखंड इंक्लूसिव झारखंड ग्रोथ होगा, जहाँ हर कास्ट क्रीड रिलीजन को रिस्पेक्ट मिलेगा और इंक्लूसिव और रियल ग्रोथ होगा, हाइपोथेटिकल और बस पेपर वर्क नहीं।
तो मतलब ये जो एनसीपी अजीत पवार का जो गुट है, जिसका नेतृत्व आप लोग झारखंड में कर रहे हैं, वो अब इस मौजूदा सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए काम करेगा।
नहीं, अजीत पवार जी तो पूरे राष्ट्र लेवल से हर स्टेट में ये लोग कर रहे हैं, हर वो जो, जो चैलेंजेस है। और जहाँ तक झारखंड की बात है, एनसीपी की बागडोर हम लोगों ने पिछले 24 साल से संभाली हुई है और हम बहुत अच्छे अच्छे लीडर्स हैं एनसीपी में झारखंड में, लेकिन उनको बैकिंग चाहिए। और बैकिंग कौन देता है? गवर्नमेंट देता है। हर लड़का अच्छा काम करना चाहता है। तो अब हम लोगों का यही लक्ष्य रहेगा कि जो भी एनसीपी से जुड़े हम उनको स्ट्रेंथन करें कि आगे एनसीपी इस प्रदेश में एक बड़ी भूमिका को निभाए।
शुक्रिया बातचीत करने।
The Followup.in. Like, share, and subscribe.